With P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी B.ED ENTRANCE EXAM की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं, जिससे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं B.ED ENTRANCE के लिए काफी अच्छी पुस्तक है। ये संपूर्ण स्टडी गाइड है। इसमें सात सात पेपर भी आपको मिलते हैं और सत्ताईस से ज्यादा बहु-, बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे और ये संभावित प्रश्न भी हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है। जैसे आप B.ED की अभी स्टडी गाइड दे, देख रहे थे जिसमें सात साल पेपर भी थे, इसी तरीके से B.ED में जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, जो स्तर है, जो सिलेबस है, उसके हिसाब से चक्षु प्रकाशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है अलग से, जिसमें ये पंद्रह प्रैक्टिस सेट मिलते हैं और सात साल पेपर मिलते हैं, उनतालीस से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न मिलते हैं। तो ये बुक भी काफ़ी अच्छी है और इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है। अगर आप लोग चाहें तो इसे ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले जो सूचना है, साक्ष्य सामने है तो लंबी जांच का दिखावा क्यों? अभ्यर्थियों ने RO ARO PAPER LEAK विवाद में हलफनामे के साथ सौंपे साक्ष्य, हार्ड कॉपी भी उपलब्ध कराई। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार तेईस में PAPER LEAK विवाद में अभ्यर्थियों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को हलफनामे के साथ साक्ष्य सौंपे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि साक्ष्य सामने है तो लंबी जांच का दिखावा क्यों किया जा रहा है? ऐसे में परीक्षा तत्काल निरस्त की जानी चाहिए। अभ्यर्थियों ने आयोग को ईमेल आईडी पर साक्ष्य भेजने के साथ हार्ड कॉपी भी उपलब्ध कराई है। अभ्यर्थियों को पूरा यकीन है कि प्रारंभिक परीक्षा की दोनों पालियों में PAPER LEAK हुआ है और इसी वजह से उन्होंने हलफनामे में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि हलफनामे में साक्ष्य भी सौंपे हैं। मुरादाबाद की एक महिला अभ्यर्थी ने छात्र नेता कौशल सिंह के माध्यम से हलफनामे और PAPER LEAK से जुड़े साक्ष्यों की हार्ड कॉपी आयोग को उपलब्ध कराई है। दिए गए साक्ष्य के अनुसार दूसरी पाली में Hindi का प्रश्न पत्र परीक्षा से एक घंटे पहले व्हाट्सएप पर वायरल हो गया और वही प्रश्न पत्र महिला अभ्यर्थी के व्हाट्सएप तक भी पहुंचा। परीक्षा के बाद मिलान किया गया तो परीक्षा केंद्र में मिला प्रश्न पत्र और व्हाट्सएप पर वायरल हुआ पेपर एक समान था। महिला अभ्यर्थी ने आयोग से मांग की है कि परीक्षा निरस्त किया जाए। अभ्यर्थियों को न केवल आयोग बल्कि शासन को भी ईमेल आईडी पर PAPER LEAK से जुड़े साक्ष्य भेजे हैं। शासन को साक्ष्य उपलब्ध कराए जाने की अंतिम तारीख सत्ताईस फरवरी थी, जबकि आयोग ने साक्ष्य उपलब्ध कराने के लिए अभ्यर्थियों को दो मार्च तक का समय दिया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि जांच को बेवजह लंबा खींचा जा रहा है। साक्ष्यों से तो यह साबित हो रहा है कि पेपर परीक्षा शुरू होने से पहले ही वायरल हुआ था। अभ्यर्थियों का यह भी कहना है कि वायरल हुए पेपर में कितने सवालों के जवाब सही या कितनों के गलत हैं, यह जांच का विषय हो सकता है, लेकिन PAPER LEAK के ठोस साक्ष्य सामने आने के बाद परीक्षा निरस्त करने का निर्णय लेने में देरी से अब आयोग और शासन की मंशा पर ही सवाल उठ रहे हैं। परीक्षा में शामिल सात लाख अभ्यर्थी अपने भविष्य को लेकर के आशंकित हैं। अभ्यर्थियों को तभी राहत मिलेगी जब परीक्षा निरस्त होगी। परीक्षा निरस्त कराने को लेकर के धरना प्रदर्शन जारी है। कल मैंने इसको लेकर के वीडियो भी बनाया था और आपने देखा भी होगा, बहुत सारे छात्रों से बात भी की थी।
PAPER LEAK विवाद में फंसी RO ARO प्रारंभिक परीक्षा 2023 निरस्त किए जाने की मांग को लेकर के सिविल लाइंस धरना स्थल पर अभ्यर्थियों का आंदोलन बुधवार को भी जारी रहा। वहीं आयोग के बाहर सुरक्षा के तगड़े इंतजाम किए गए। अभ्यर्थी आयोग नहीं गए और पूरे दिन सिविल लाइंस में पत्थर गिरजाघर के पास धरना स्थल पर ही बैठे रहे। धरना स्थल पर कई थानों की फोर्स तैनात की गई है ताकि अभ्यर्थी आयोग परिसर की तरफ बढ़ने से रोका जा सके। वहीं पर धरना स्थल पर डटे अभ्यर्थी इस मांग पर अड़े हैं कि प्रारंभिक परीक्षा तत्काल निरस्त की जाए। अभ्यर्थी चाहते हैं आयोग सार्वजनिक रूप से स्पष्ट करे कि जांच कहां तक पहुंची और परीक्षा पर निर्णय कब किया गया। अभ्यर्थियों ने बृहस्पतिवार को भी अपना धरना प्रदर्शन जारी रखने का निर्णय लिया है। यहाँ पर ये देखिए, ये तस्वीरें कल के धरना स्थल की और कल धरना स्थल यहाँ पर नेहा राठौर भी पहुंची थी, उनके बारे में भी जानकारी दी गई है। लिखा है RO ARO परीक्षा निरस्त करने की मांग को लेकर के प्रतियोगी छात्र बुधवार को डटे रहे। हाथों में तख्तियां लिए छात्र छात्राएं दोबारा पेपर कराने की मांग कर रहे थे। इस बीच चर्चित लोक गायिका नेहा सिंह राठौर ने शाम को छात्रों से मुलाकात की। नेहा ने मुलाकात को फेसबुक पर लाइव कर दिया और अपनी टाइमलाइन पर लिखा कि पेपर आउट होने से अगर सिपाही भर्ती का एग्जाम रद्द हो सकता है तो RO ARO का क्यों नहीं। धरना स्थल के आसपास फोर्स तैनात रही। लोक सेवा परिसर के पास भी सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए। वहीं पर आते एक संपादकीय लिखी है PAPER LEAK को लेकर के, जिसमें ये बताया गया है कि पिछले पांच सालों में लगभग चौदह राज्यों में इकतालीस से ज्यादा PAPER LEAK हो चुका है। ये वो उन, उन PAPER LEAK की बात की गई है जो रद्द किए गए हैं। बहुत सारे PAPER LEAK होते हैं मगर उनको रद्द नहीं किया जाता। जैसे RO ARO ही देख लीजिए और बहुत सारी भर्तियां देख लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं हरिवंश चतुर्वेदी का ये लेख है और हिंदुस्तान में है। लिखा है कि सरकारी नौकरियां कम हो रही हैं मगर इनका आकर्षण बढ़ता जा रहा है और इसी के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं में PAPER LEAK की घटनाएं भी बढ़ती जा रही हैं। एक सर्वे के अनुसार बीते पांच वर्षों में पंद्रह राज्यों में इकतालीस बार प्रश्न पत्र लीक की घटनाएं हुई हैं, जिनसे करीब डेढ़ करोड़ युवा परीक्षार्थी प्रभावित हुए हैं। हाल में सत्रह अठारह फरवरी को उत्तर प्रदेश पुलिस में सड़सठ हजार पदों के लिए तैंतालीस लाख युवाओं ने परीक्षा दी थी, पर PAPER LEAK होने से परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। क्या इन घटनाओं से यह जाहिर नहीं होता है कि इन परीक्षाओं को आयोजित करने वाला भ्रष्ट तंत्र और निकम्मा हो चुका है? सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई बात होती है तो उसमें केवल परीक्षा को रद्द कर दिया जाता है, लेकिन इसके जो सूत्रधार होते हैं, जो चयन बोर्ड होती हैं, जो आयोग होती हैं, जो अधिकारी होते हैं, उन पर उचित कार्रवाई नहीं होती, उन पर जिम्मेदारी तय नहीं की जाती है। अभी पुलिस भर्ती में ही अगर आप देख लेंगे तो बाहरी लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन जो अंदर के लोग हैं जिन्होंने ये चीज़ें कंडक्ट करवाई हैं, उनकी जिम्मेदारी तय नहीं होगी। और इतनी बड़ी घटना हो गई है, जैसे अगर को-, जो कोई PAPER LEAK होता है या कोई पेपर का जो मामला है वो किसी के लिए आम चीज़ हो सकती है, लेकिन एक प्रतियोगी परीक्षार्थी के लिए वो पूरा जीवन होता है, वो सब कुछ होता है और, और ये बहुत बड़ा झटका होता है किसी भी छात्र के लिए। तो जब तक परीक्षा नियंत्रक, चेयरमैन या जो भी चीज़ें हैं, इन लोगों पर जिम्मेदारी तय नहीं होगी, तब तक ये चीज़ें होती रहेंगी और ये चीज़ें बिकती रहेंगी। यहाँ पर नीचे लिखा है कि PAPER LEAK की घटनाएं राष्ट्रीय स्तर पर इतनी बड़ी समस्या बन चुकी हैं कि पिछले दिनों केंद्र सरकार को संसद में सार्वजनिक परीक्षा विधेयक 2024 लाना पड़ा, जो दोनों सदनों द्वारा पारित हो चुका है और इसके अंतर्गत PAPER LEAK करने और सार्वजनिक परीक्षाओं में किसी भी तरह के अनुचित साधनों का उपयोग करने को वाल, वालों को 10 साल तक की कैद और 1 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकेगा। देखिए, इससे कुछ नहीं होता है और जब सरकार की मंशा सही नहीं होगी तो ये इस, इस तरीके के बिल से कोई कुछ नहीं होता। ऐसी बहुत सारी धाराएँ हैं पहले से ही जो उन पर लगा करके उनकी ज़िंदगी बर्बाद की जा सकती है। लेकिन जब सरकार मानने को ही तैयार नहीं होती है, सरकार की प्राथमिकता में ही नहीं होता है ये चीज़ें, तो सिर्फ कानून बनाने से कुछ नहीं होगा, कानून का पालन करने से चीज़ें क्लियर होंगी। नीचे लिखा कि हमें गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है कि प्रतियोगी परीक्षाओं में PAPER LEAK की घटनाएँ, बढ़ती घटनाएँ अभी क्या अभी हाल में पैदा हुई हैं? समाज में संपन्नता बढ़ रही है तो आने वाले समय में ज़्यादातर युवाओं को पैसे और नकल के बल पर ही नौकरी मिलेगी। अगर लोग किसी भी कीमत पर सरकारी नौकरी हासिल करने पर उतारू हो जाते हैं तो बाजार आधारित पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और तंत्र के चरमरा जाने से खतरा पैदा हो जाएगा। अब वक्त आ गया है सरकारी नौकरियों की चयन प्रणाली में आमूल चूल परिवर्तन किए जाएं। इस काम में डिजिटल टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। हालांकि गलत तत्वों का हस्तक्षेप होगा तो डिजिटल टेक्नोलॉजी के उपयोग से भी हल नहीं निकलेगा। मध्य प्रदेश के व्यापम घोटाले में यही हुआ, भाई भतीजावाद, भ्रष्टाचार, तो जो अलग अलग राज्यों में भ्रष्टाचार हुआ उसके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। और इस जो संपादकीय है ये इस लेख में भी वही बात लिखी है कि परीक्षा संचालित करने वाले नियामकों को पूरी ईमानदारी, जवाबदेही और प्रतिबद्धता के साथ इस्तेमाल करना होगा। वे कौन लोग हैं जो इस परीक्षा तंत्र को संचालित करते हैं? ये हैं परीक्षा नियंत्रक, विषय विशेषज्ञ, पेपर सेटर, मॉडरेटर, पेपर की सुरक्षित डिलीवरी सुनिश्चित करने वाले आईटी अधिकारी और इन सभी स्तर पर चोरी रोकने की जरूरत है। यहीं से सारी कलाकारी होती है। देश में प्रशिक्षित बेरोजगारी की समस्या पर निरंतर सोचना होगा और रोजगार को तेजी से बढ़ाना होगा। अब समय आ गया है कि देश के दिग्गज शिक्षाविद और तकनीकी विशेषज्ञ मिलकर विचार करें कि परीक्षाओं को कैसे चाक चौबंद किया जाए। अगली जो सूचना है वह उच्च माध्यमिक विद्यालयों में होगी छह हजार इकसठ प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति। उत्तर प्रदेश की बात नहीं है, यहाँ कुछ नहीं हो रहा है और ये बात हो रही है बिहार की। देखिए, राज्य के उत्क्रमित और नवस्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के लिए छह हजार इकसठ पदों पर सीधी भर्ती के लिए सामान्य प्रशासन विभाग को अधियाचना भेज दी है और अधियाचना कोटिवार भेजी गई है। ये नियुक्तियां बिहार लोक सेवा आयोग करेगा। सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से ये अधियाचना जल्द ही बिहार लोक बिहार लोक सेवा आयोग को भेज दी जाएगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक विज्ञप्ति भी है, स्टाफ नर्स एलोपैथ भर्ती की। यहाँ पर मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है वो 28 फरवरी से प्रारंभ हो गई है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 14 मार्च रखी गई है। उनहत्तर हजार आरक्षण का जो मामला है और उसमें एक और मामला है ईडब्ल्यूएस आरक्षण का। विद्यार्थियों का आरोप है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ईडब्ल्यूएस लागू नहीं किया गया और उसके साथ की उसके पहले की बहुत सारी भर्तियों, जो पुरानी भर्तियां थीं उनमें ईडब्ल्यूएस का लाभ दिया गया। इसको लेकर के विद्यार्थियों ने याचिका दाखिल की थी और आज इस केस की अंतिम सुनवाई है और और आज आज इस केस का जो ऑर्डर है वो आ जाएगा। देखते हैं आज क्या होता है। RO ARO PAPER LEAK को कई लोगों को डिटेन किया गया। बताया जा रहा है कि कुछ लोगों को तो पाँच पाँच दिन के लिए पुलिस ने उसको डिटेन किया। जैसे यहाँ पर एक छात्र नेता है आदर्श भदौरिया, लिखा है RO ARO परीक्षा निरस्त करने की मांग को लेकर के आंदोलन कर रहे इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र नेता आदर्श भदौरिया ने राष्ट्रपति को पत्र लिखकर के इच्छा मृत्यु की इजाजत मांगी है। आदर्श का कहना है कि 25 फरवरी को पुलिस ने उसे कमरे से पकड़ा और पाँच दिन तक अनधिकृत तरीके से रखा और उनका परिजनों का मानसिक शोषण हुआ। ऐसे में अब इच्छा मृत्यु के अलावा कोई भी रास्ता नहीं बचा है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की एक और सूचना है कि अब इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जिसको एडमिशन लेना है उसको सीयूईटी देना होगा। और लिखा इलाहाबाद विश्वविद्यालय में 2024-25 शैक्षणिक सत्र में भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के जरिए ही स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश होंगे। मंगलवार को सीयूईटी के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू होने के दूसरे दिन बुधवार को विश्वविद्यालय तो यहाँ पर जो है अब पहले ये था कि शायद इलाहाबाद विश्वविद्यालय चूंकि जो सत्र है वो पिछड़ रहा था तो अपना अलग से एग्जाम करवाएगा, अलग से आवेदन लेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। और ये पहले से ही तय था चूंकि सीयूईटी की लिस्ट में इलाहाबाद विश्वविद्यालय का भी नाम था। जितने भी देश के केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं अगर आपको वहाँ पर एडमिशन लेना है स्नातक के लिए तो आपको कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट देना होगा और इसके लिए आवेदन भी शुरू हो गए हैं। PAPER LEAK को लेकर के गिरफ्तारियां भी जारी हैं। पुलिस भर्ती में लिखा है, पुलिस भर्ती परीक्षा में PAPER LEAK करने के मामले में बुधवार सुबह शोहरतगढ़ से चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का।